हाय फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं घर पर बिस्किट। तो सबसे पहले मैंने ले ली कढ़ाई, उसमें डाली है रेत। आप रेत की जगह नमक भी डाल सकते हैं। और फिर ले लेंगे मैदा एक कटोरी और उसमें थोड़ा सा डालेंगे बेसन और फिर डाल देंगे आधी कटोरी शक्कर और बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे नमक, जिससे कि मीठा मीठा ज़्यादा ना लगे। और फिर बस इसमें डाल देंगे हम भर कर के आधी कटोरी घी। और हमें आटा घी से गूंदना है, ना कि दूध और पानी से। पानी और दूध मत डाल देना और पिघला हुआ घी तो बिल्कुल भी मत डालना, नहीं तो आपके बिस्किट बिल्कुल ख़राब बनेंगे। और बस इससे देखिए ऐसे इसको इस तरह से हमें इसको ज़्यादा कड़क नहीं गूँथना है, नहीं तो टाइट टाइट ऐसे कर दो। बस हमें इसको बांधना है अच्छे से और बस बंद करके तैयार है। और इसे गोल गोल पेड़े बना लेंगे, ऐसे पेड़े बना कर रख करके और चाकू से हम इसको चौकोर काटेंगे। आप ऐसे गोल भी बना सकते हैं और बस ऐसे चाकू से काट करके चारों तरफ से चौकोर करके फिर इसमें थोड़ा सा हम कट का ऐसे निशान लगा देंगे, थोड़े थोड़े से ऐसे कट से बना देंगे, जिससे कि अच्छी एक डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगी। और बस बन करके तैयार है हमारे बिस्किट। और बस एक कागज़ ले लीजिए, आपके पास अगर बटर पेपर नहीं है तो इसमें तेल लगा करके अच्छे से पूरा और इसमें प्लेट में ऐसे बिछा दीजिए। पूरे में तेल लगाना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। तो बस इस तरह से लगा करके और फिर इसको चाकू की सहायता से ऐसे बिस्किट को निकाल करके और प्लेट में रख देंगे सारे। और मैंने देखो दूसरी डिज़ाइन भी बनाई है एक, इस तरह से भी बना सकते हैं। और बस मैंने दोनों तरह की बना करके रख दिए हैं और इसके ऊपर से थोड़ी सी मैंने शक्कर के दाने डाल दिए हैं और डाल करके फिर इस पर हम लगा देंगे दूध। कोई सा भी दूध कच्चा या बॉयल किया हो, कैसा भी आपके पास दूध हो, उसको कॉटन की सहायता से और इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे ऊपर से लगा देंगे, जिससे कि कलर भी अच्छा आएगा और पूरा अच्छा टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। और कढ़ाई हो गई गरम तो इसमें रख देते हैं हम इस प्लेट को और फिर इसको ढक देंगे और एक घंटे के बाद फिर हम निकालेंगे। देखिए बन करके तैयार है हमारे बिस्किट, बिल्कुल कलरफुल और मार्केट जैसे। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ तोड़ करके। ये देखिए कितने कड़क बने हुए हैं, बहुत ही टेस्टी बने हुए हैं। तो चलिए बनाइए और खाइए, बहुत ही हेल्दी हैं क्योंकि घर पर बने हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो like comment share subscribe. Thank you.